हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मेरा नाम रविंद्र और स्वागत है भैया आपका आज की इस video में। भाई आज की इस video में ना हमारे सामने दो बैकबोन ऑफ Hyundai यानी कि दो एसयूवी हमारे सामने खड़ी हुई है जिन्हें इंट्रोडक्शन की कोई जरूरत नहीं है, क्रेटा और Venue। Venue का सेकंड बेस वेरिएंट है और क्रेटा के अंदर भी अपना ये सेकंड बेस वेरिएंट है, यानी कि Venue का एस मॉडल 1.2 लीटर के अंदर पेट्रोल के अंदर और यहाँ पर 1.5 लीटर पेट्रोल के अंदर EX variant है। दोनों ही सेकंड बेस वेरिएंट हमारे सामने अवेलेबल है। बात करें भाई प्राइस रेंज की, तो Venue की जो एक्स शोरूम कीमत है आठ लाख तिरानवे हजार रुपए है और इसकी एक्स शोरूम कीमत है ग्यारह लाख इक्यासी हजार रुपए। लगभग बात करें भाई प्राइस डिफरेंस की तो मोटा मोटा अगर बात करें तो तीन लाख रुपए का फर्क है, यानी कि दो नब्बे, आप तीन लाख रुपए कह सकते हो, तीन लाख रुपए का फर्क है। कंपनी से कोई डिस्काउंट इसके अंदर अवेलेबल नहीं है दोनों गाड़ी के अंदर, बाकी डीलर के ऊपर डिपेंड करता है क्या कुछ मिल जाता है। भाई बात करें कि हमें तीन लाख रुपए एक्स्ट्रा देकर क्रेटा लेनी चाहिए या फिर Venue लेनी चाहिए। क्रेटा लेनी चाहिए तो क्यों लेनी चाहिए, क्या एक्स्ट्रा फीचर इस गाड़ी के अंदर मिलते हैं, वो सारी चीजों के बारे में हम इस video में बात करेंगे। या फिर आप ये भी कह सकते हो भाई तीन लाख रुपए बचाकर हमें Venue लेनी चाहिए तो क्यों लेनी चाहिए, वो भी इस video में आपको पता लग जाएगा कि भाई तीन लाख रुपए बचाकर हम इसमें Venue में भी जा सकते हैं तो क्या कुछ फीचर इसमें मिलते हैं। तीन लाख रुपए भाई बहुत होते हैं। तो भाई बात कर लेते हैं दोनों गाड़ियों के फ्रंट से। पहले हम बात करेंगे भाई Hyundai creta के फ्रंट से। क्रेटा में आपको प्रोजेक्टर हेडलाइट देखने के लिए मिल जाती है गाड़ी के अंदर, वहीं आपको डीआरएल लाइट भी देखने के लिए गाड़ी में मिल जाती है। फोग लैंप कंपनी से आते ही नहीं है, लेकिन आप इसके अंदर इंस्टॉल करा सकते हो। वहीं अगर बात करें भाई फ्रंट ग्रिल की तो आपको ब्लैक कलर के अंदर देखने के लिए मिलती है, लेकिन इसमें आप as a accessories chrome kit भी पूरी यूज कर सकते हो। नीचे स्किड प्लेट आपको देखने के लिए गाड़ी के अंदर मिल जाती है और एक अच्छा खासा पूरा बोनेट हुड आपको देखने के लिए मिलता है। एक अच्छा खासा आपको फ्रंट से लुक देखने के लिए मिलता है, थोड़ी सी बल्कि लुक आपको देखने के लिए मिलता है, एक रियल एसयूवी का फील इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा। और पेट्रोल के अंदर बिल्कुल साइलेंट कार है, 1.5 लीटर का नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन इसके अंदर देखने के लिए मिलता है। वहीं बात करें भाई Venue की, तो Venue में आपको ये जो लेटेस्ट न्यू ग्रिल वाली Venue मिल रही है, काफी अच्छी लुक इससे देखने के लिए मिल जाती है, पूरी क्रोम का इस्तेमाल इसमें कर रखा है। वहीं भाई जो इसके अंदर हेडलाइट है वो आपको सिंपल हेलोजन देखने के लिए गाड़ी के अंदर मिल जाती है। फोग लैंप का ऑप्शन इस गाड़ी के अंदर देखने के लिए नहीं मिलता है। फोग लैंप के लिए कोई भी अगर आप एज एसेसरी भी इसके अंदर नहीं लगवा सकते। स्किड प्लेट भी आपको नीचे देखने के लिए गाड़ी में मिल जाती है। ये तो इसका फ्रंट का लुक है। अभी एक बार टायर और देख लेते हैं। Venue के अंदर आपको जो टायर साइज मिलता है वो पंद्रह इंच का मिलता है व्हील कवर के साथ। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये ब्लैक कलर के आपको व्हील कवर देखने के लिए मिलते हैं, फ्रंट पे आपको डिस्क ब्रेक देखने के लिए मिलते हैं। वहीं Creta Ex के अंदर भी आपको व्हील कवर देखने के लिए मिलते हैं और ये 16 इंच का टायर आपको इसमें देखने के लिए मिलता है। यानी कि क्रेटा के सेकंड बेस में आपको 16 इंच का टायर है, इसमें 15 इंच का टायर आपको देखने के लिए गाड़ी में मिल जाता है। अभी दोनों गाड़ियों का रियर लुक और देखते हैं, रियर लुक से कौन सी अच्छी लगती है वो एक बार आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो दोस्तों ये है आपका Hyundai Venue का जो रियर लुक है। आप ये जो पीछे आप लाइट देख रहे हो, यहाँ पर आपको कहीं पे भी एलईडी लाइट का सेटअप आपको देखने के लिए नहीं मिलता, क्योंकि ये सेकंड बेस वेरिएंट है। इससे जो ऊपर वाला मॉडल आता है एस ऑप्शनल, उस वहां पे आपको देखने के लिए मिल जाता है, पूरी कनेक्टेड लाइट देखने के लिए गाड़ी में मिल जाती है।
भाई पीछे अगर बात करें तो आपको शार्क फिन एंटीना देखने के लिए मिल जाता है, रूफ रेल्स आपको कंपनी फिटेड देखने के लिए गाड़ी के अंदर मिल जाती है, पार्किंग सेंसर आपको देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन कैमरा इसके अंदर देखने के लिए नहीं मिलता है आपको। बूट ओपन करने के लिए मैग्नेटिक स्विच मिलता है। वहीं अगर बात करें भाई आपको जो बूट स्पेस है वो आपको डिस्प्ले पे शो हो जाएगा, लेकिन इसके अंदर आपको सिक्सटी फोर्टी स्पीड का भी यूज कर रखा है। इसमें आपको सिक्सटी फोर्टी सीट भी देखने के लिए मिल जाती है वेन्यू के अंदर। तीन हेडरेस्ट के साथ आपको ये देखने के लिए गाड़ी में मिल जाती है। तो क्रेटा EX का आपको कुछ इस तरह से आपको रियर लुक देखने के लिए मिलता है। अब आप एक बार कमेंट बॉक्स में दोस्तों ये बताओ कि आपको रियर से क्रेटा ज़्यादा अच्छी लगती है या फिर वेन्यू ज़्यादा अच्छी लगी। दोनों में भाई तीन लाख रुपए का भी फर्क मिल जाता है। अब तीन लाख रुपए एक्स्ट्रा देकर क्रेटा में जाना चाहिए या फिर वेन्यू में जाना चाहिए, एक बार आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। भी आपको यहाँ पर शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, लेकिन रूफ रेल्स आपको देखने के लिए गाड़ी के अंदर नहीं मिलती। वहीं आपको डिफोगर भी इस गाड़ी में देखने के लिए नहीं मिलता है क्रेटा के अंदर। वेन्यू में आपको डिफोगर देखने के लिए गाड़ी के अंदर मिल जाता है। वहीं अगर बात करें पीछे भी आपको स्किड प्लेट देखने के लिए मिलती है सिल्वर फिनिश में, और वेन्यू में भी आप में भी आपको सिल्वर कलर की स्किड प्लेट देखने के लिए गाड़ी में मिल जाती है। वहीं भाई बूट स्पेस की अगर बात करें तो भाई क्रेटा में भी बूट स्पेस जो आपको है वो डिस्प्ले पे शो हो जाएगा, और इसमें भी आपको सिक्सटी फोर्टी सीट एडजस्टमेंट देखने के लिए गाड़ी के अंदर मिल जाती है। दोनों गाड़ियों का एक बार इंटीरियर और देख लेते हैं, इंटीरियर में क्या कुछ फीचर हमें देखने के लिए मिलते हैं, तो एक बार इंटीरियर में चलते हैं। तो दोस्तों ये Hyundai venue का इंटीरियर आपको देखने के लिए मिलता है। ड्यूल टोन के अंदर आपको इंटीरियर देखने के लिए मिलता है। टच स्क्रीन आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाती है। टच रिस्पॉन्स भी गाड़ी का टच स्क्रीन का काफी अच्छा आपको देखने के लिए मिलता है। वहीं एसी आपको मैनुअल देखने के लिए मिलता है। अगर एमआईडी स्क्रीन की बात करें तो भाई पूरी डिजिटल एमआईडी स्क्रीन आपको देखने के लिए गाड़ी के अंदर मिल जाती है। स्टीयरिंग की बात करें तो भाई टिल्ट एडजस्टमेंट आपको देखने के लिए मिलती है, टेलीस्कोपिक नहीं मिलता है। Steering mounted controls, Bluetooth connectivity वगैरह सब आपको यहाँ देखने के लिए मिलते हैं। यहाँ पर कुछ एमआईडी के सेटिंग्स के बटन आपको यहाँ देखने के लिए गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं। भाई गाड़ी की की अगर बात करें तो दो की मिलती है, ये आपको एक स्मार्ट फोल्डेबल की मिलती है, एक नॉर्मल आपको सिंपल देखने के लिए मिलती है। चारों पावर विंडो मिलती है, सेंट्रल लॉक ऑप्शन है, मिरर आप एडजस्टेबल कर सकते हो, फोल्ड इसके अंदर नहीं कर सकते हो। उसके अलावा भाई आपको यहाँ कुछ स्पेस मिलता है मोबाइल वगैरह रखने के लिए, चार्जिंग के यूएसबी सॉकेट मिलते हैं। आर्म रेस्ट आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिलता है, कप होल्डर आपको यहाँ देखने के लिए मिलते हैं। एस मॉडल के अंदर आपको दो ही एयरबैग मिलेंगे, चार एयरबैग आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे। यहाँ पर आप आर्म रेस्ट के अंदर भी कुछ सामान वॉलेट वगैरह रख सकते हो, यहाँ पर भी मोबाइल वगैरह रख सकते हो, यहाँ पर भी स्पेस मिलता है आपको। और ग्लो बॉक्स में भी काफी डिसेंट सा स्पेस है, बाकी कूल्ड ग्लो बॉक्स इसमें देखने के लिए नहीं मिलता है। आपको यहाँ पर कैबिन लाइट देखने के लिए नहीं मिलती, ना ही कोई सनग्लास होल्डर देखने के लिए मिलता है। ब्लूटूथ का जो माइक है वो यहाँ पर प्लेसमेंट किया हुआ है। पीछे आपको एक ही कैबिन लाइट देखने के लिए गाड़ी के अंदर मिल जाती है। दोनों ही सीटों के जो हेडरेस्ट है फ्रंट के वो एडजस्टेबल है, और रियर के भी आपको जो हेडरेस्ट देख रहे हो वो आपको एडजस्टेबल देखने के लिए गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं। बाकी स्पेस के मामले में भी काफी अच्छा स्पेस आपको यहाँ देखने के लिए गाड़ी के अंदर मिल जाता है।
अभी दोस्तों चलते हैं क्रेटा के इंटीरियर में, वहां भी देखते हैं हमें क्या कुछ देखने के लिए मिलता है। तो दोस्तों अभी आ गए हम क्रेटा के इंटीरियर में। भाई क्रेटा में बैठते ही थोड़ा सा फील अलग ही आपको लेवल का आने वाला है, काफ़ी अच्छा मजा आने वाला है भाई, प्रॉपर एसयूवी वाला फील आ रहा है भाई। तीन लाख रुपए एक्स्ट्रा भी देने पड़ते हैं तो फील तो आएगा ही। बाकी भाई अगर बात करें क्लस्टर की तो आपको सिंपल देखने के लिए मिलता है, यहाँ पर स्पीडो टेकोमीटर सुई वाला देखने के लिए मिलता है, बीच में एक छोटी सी डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है। स्टेयरिंग व्हील की अगर बात करें तो भाई आपको टिल्ट एडजस्टमेंट देखने के लिए मिलता है, टेलीस्कोपिक इसमें नहीं मिलता है। स्टेयरिंग माउंटेड कंट्रोल आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। आर्म रेस्ट थोड़ा सा बड़ा साइज का देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर स्पेस भी अच्छा मिल जाता है। सेफ्टी पर्पज से भाई एयरबैग इसके अंदर आपको छह स्टैंडर्ड देखने के लिए मिलते हैं। वहीं एसी भी इसके अंदर ऑटो क्लाइमेट आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर आपको टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम देखने के लिए मिलता है। कैमरा इसमें भी आपको नहीं मिलता है, अलग से इंस्टॉल कराना पड़ेगा। Venue में भी आपको अलग से इंस्टॉल कराना पड़ता था। बात करें यहाँ पर आपको सनग्लास होल्डर मिलता है, यहाँ पर कैबिन लाइट आपको फ्रंट पे भी मिलती है और रियर में भी देखने के लिए मिलती है। बाकी स्पेस स्पेस के मामले में भाई गाड़ी एक नंबर है। और यहाँ पर जो इसके हेडरेस्ट है दोनों सीटों के वो एडजस्टेबल है, रियर के जो हेडरेस्ट है वो एडजस्टेबल है। रियर में आपको यहाँ पर आर्मरेस्ट भी देखने के लिए मिल जाता है, रियर एसी वेंट वगैरह भी आपको यहाँ पर देखने के लिए गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं। कुल मिलाकर बात करें भाई काफी अच्छी फील आ रही है क्रेटा के अंदर और एक बैठते ही ना स्टैंडर्ड सा मेंटेन आपको मतलब अच्छा लुक आपको इस गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलेगा, फ्रंट से भी और रियर से भी और कैबिन के अंदर भी, तो काफी अच्छा स्पेस मिलने वाला है। वहीं बात करें भाई यही सेम फीचर Venue वाले ही हैं, आपको एडजस्टेबल मिरर मिलते हैं, फोल्डेबल नहीं मिलते हैं, चारों पावर विंडो सेंटर लॉक सब आपको मिलते हैं। की भी दोनों गाड़ी की आपको सेम मिलने वाली है, इसमें आपको दोनों ही फोल्डेबल की मिलती है, Venue के अंदर आपको एक फोल्डेबल की मिलती थी देखने के लिए। तो दोस्तों एक बार कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना कि भाई तीन लाख एक्स्ट्रा देके हमें क्रेटा लेनी चाहिए या फिर Venue लेनी चाहिए। तो दोस्तों कुछ हिसाब से था एक कंपैरिजन वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलना। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली video में, तब तक के लिए गुड बाय।